नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, जो थंबनेल देखा और आपने टाइटल पढ़ा, हाँ सच है। हाँ दोस्तों, सिर्फ 50 देसी मुर्गियों से भारतवर्ष का कोई भी मुर्गी पालक भाई बहुत ही आसानी से हर माह 80,000 का मुनाफा कमा सकता है। क्या आपको भी कमाना है 80,000 का मुनाफा? क्या आप भी उत्साहित है इतनी इनकम कमाने के लिए? आप सोचिए ना जरा कि आपके पास यहां पर इनकम का सोर्स क्या है, आप कितना कमा लेते हैं। अगर इससे कम कमाते हैं तो दोस्तों आज का यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए, यही वह वीडियो है जो आपका नसीब बदल सकता है। और मैं यकीन के साथ कह सकता हूं, वीडियो देखने वाले 95% तक जो व्यक्ति है दोस्तों, उनकी आय 10 से लेकर 15,000 से भी कम है। ऐसे में आप किस तरह से घर को यहाँ पर एडजस्ट करते होंगे, घर का खर्चा यहाँ पर किस तरह से कंट्रोल कर पाते होंगे, वो तो बहुत ही दिक्कत की बात है। लेकिन आज तक आपके सामने चिंता थी, आपके सामने रोजगार का कोई भी अवसर नहीं था। पैसा किसे कमाना नहीं है दोस्तों, लेकिन पैसा कमाने के लिए सही जरिया तो मिलना चाहिए। आज तक आपके मन में वहां पर बहुत सारे बिजनेसेस आए होंगे, लेकिन आज की जो संकल्पना है, ऐसी संकल्पना आपके पास नहीं पहुंची होगी। देसी मुर्गी पालन की जब बात करते हैं तो इसमें यह ताकत है कि पूरे भारतवर्ष को रोजगार प्रदान कर सकती है दोस्तों। ऐसे में सिर्फ 50 देसी मुर्गियों से देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय शुरू करके हर माह शुरुआत में 80,000 का मुनाफा और आगे चल के अपनी मेहनत के अनुसार आप लाखों का मुनाफा भी कमा सकते हो। लेकिन इसके लिए क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, सभी जानकारी विस्तार से दूंगा। लेकिन इसके लिए वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आया तो जरूर लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। उसके लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य अगर मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा।
तो देखिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, मुर्गी पालन का व्यवसाय दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है। लेकिन यह व्यवसाय बेहतरीन होके क्या फायदा जब तक इस व्यवसाय का हाथ आप नहीं थामेंगे, जब तक इस व्यवसाय के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आप नहीं आगे जाएंगे, तो मतलब क्या है दोस्तों। इसीलिए दोस्तों इस व्यवसाय की जो ताकत है उसे समझकर आगे बढ़िए। 100% निराशा तो आपको कभी भी नहीं होगी। क्या आपको लाखों का मुनाफा कमाना है? क्या आपको भी लगता है कि मेरी, मेरा बंगला हो, मेरी गाड़ी हो? तो दोस्तों ऐसे में यह व्यवसाय आपके लिए उत्साहित है सभी बातें पूरी करने के लिए। लेकिन इसके लिए क्या करना चाहिए, कौन सी बातों को फॉलो करना चाहिए, बताऊंगा दोस्तों। और आप यहां पर छोड़ दीजिए एक बात कि मुझसे नहीं होगा, मैं नहीं कर सकता। दोस्तों मैं यह कह सकता हूं, आप दिव्यांग विकलांग व्यक्ति हो, वयस्क आबादी के सदस्य हो या हो दोस्तों बेरोजगार युवा या युवती, दोस्तों आपका अधिकार है कमाने का, लेकिन पहले मन में जो आलस आ चुका है उसे छोड़ दीजिए। डिप्रेशन में गए होंगे तो उसे छोड़ दीजिए। आपके मन में ऐसी ताकत आनी चाहिए कि आपको लगना चाहिए कि मैं ही हूं जो यह कर सकता है, यह व्यवसाय मेरे ही लिए है कि मैं इसे सफल कर सकता हूं। दोस्तों रोम रोम में जब तक आपके मन में पॉजिटिव थिंकिंग नहीं आएगी तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते। और जिसके दिमाग में, जिसके दिल में पॉजिटिव थिंकिंग आ गई, उस व्यक्ति को जमाना नहीं रोक सकता है दोस्तों कमाने से। यानी कमाने से अगर आपको कोई वंचित करेगा तो खुद आप ही है दोस्तों। इसलिए दुनिया को कोसना छोड़िए और शुरू कर दीजिए दोस्तों इस अद्भुत संकल्पना के साथ अपना नसीब बदलने की प्रक्रिया। तो दोस्तों शुरुआत ऐसी करनी है, सिर्फ यहां पर 25 देसी मुर्गियां, 10 देसी मुर्गे हो गई शुरुआत दोस्तों आपका नसीब बदलने की। प-, यहां पर 50 देसी मुर्गियों की बात करें तो खर्चे की बात करते हुए भारतवर्ष के कोने कोने में अगर रेट एवरेज मैं यहां पर चेक कर लूं तो कहीं 300 है, कहीं 400 है, कहीं 500 है। मुर्गी को मिलने वाला औसत रेट 400 है। इस हिसाब से आपको 50 देसी मुर्गियां खरीदने के लिए लगने वाली राशि 20,000 होगी। और 10 देसी मुर्गों की बात करें तो दोस्तों 500 के हिसाब से औसतन आपको 5,000 की राशि लगेगी। इसका मतलब है मुर्गी और मुर्गे खरीदने के लिए तकरीबन तकरीबन आपको यहां पर 25,000 की राशि इन्वेस्ट करनी पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों इतना करने के बाद यहां पर आपको लेने हैं सौ सेमी, अ, स-, सौ अंडों के 5 सेमी ऑटोमेटिक इंक्यूबेटर। यहां पर किसी का मन में सवाल आएगा कि सर 100 के 5 लेने से अच्छा है 500 का एक लूं क्या? तो दोस्तों आपको लगेगा कहां यहां पर मैं कंचे खेलते बैठूं, लेकिन दोस्तों बात क्या है, 500 अंडों का एक इंक्यूबेटर लेना गलत बात नहीं है, लेकिन दोस्तों 50 मुर्गियां अंडे औसतन 24 के करीब करीब देगी, तो आपको हर दिन 24 करते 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 यह इंक्यूबेटर भरने के लिए पूरा महीना जाएगा। और 5 से लेके 7 दिनों के बाद के जो अंडे होंगे दोस्तों, उनमें से बच्चे कम निकलते हैं, उनमें से निकलने वाले चूजे मजबूत नहीं निकलते हैं, तो दोष किसे दोगे? इसीलिए दोस्तों 100 अंडों के पांच, 500 अंडे का एक नहीं। दूसरी बात है दोस्तों कि 500 अंडों का एक इंक्यूबेटर खराब हो जाए तो मुझे बताइए काम तो बंद ही हो जाएगा, लेकिन 100 अंडों में के 100 अंडों के 5 इंक्यूबेटर में से एक आध बंद भी गिर जाए दोस्तों तो दूसरे 4 तो शुरू रहेंगे, यानी कि आपका व्यवसाय न कभी रुकेगा न थकेगा, 12 माह काम करता रहेगा। इसलिए दोस्तों मन से निकाल दीजिए बड़ा इंक्यूबेटर लेने का, छोटे छोटे से ही दोस्तों आगे बढ़िए। और कहां जाता है, बूंद बूंद से सागर भर जाता है। कहां सागर में आपको यहां पर जो है दोस्तों परिसीमाएं पूरी करने के लिए बूंद से ही शुरुआत करनी पड़ेगी। तो इस माध्यम से देखिए दोस्तों, 50 देसी मुर्गियों के लिए 20,000, 10 देसी मुर्गों के लिए 5,000, 100 अंडों के सेमी ऑटोमेटिक एक इंक्यूबेटर की कीमत 3,000, 5 इंक्यूबेटर की कीमत 15,000, यानी कुल राशि चली जाएगी 40,000। और 10,000 का आप यहाँ पर जो है दोस्तों इन्वेस्टमेंट करके रखिए शेड वगैरह वगैरह, यानी 50,000 के करीब करीब ज़्यादा से ज़्यादा आपका खर्चा जाएगा दोस्तों। बस आपका 80,000 का प्लान हो गया दोस्तों यहाँ पर कंप्लीट। इस हिसाब से दोस्तों जब आगे बढ़ोगे तो देखो क्या होगा। इस हिसाब से आपने देखो 50 मुर्गियां लाई, अभी पच-, अभी आपका एक सवाल बीच में कमेंट्स के जरिए आएगा, मुझे लगता है कि आप क्या कहेंगे कि सर इंक्यूबेटर लेना ठीक है, लेकिन किसके पास से ले। दोस्तों हमने इसका पूरा अध्ययन किया है, इस हिसाब से जो 50 मुर्गियों के अंडों की संख्या है, अंडों का क्वालिटी, उस अनुसार कैसे इंक्यूबेटर चाहिए उसी तरीके से हमने इंक्यूबेटर को डिजाइन किया है। अगर आप दोस्तों इंक्यूबेटर हमसे चाहते हो तो आप संपर्क कर सकते हो 8421826262 पर, जिस जहां पर आपकी बातचीत मुझसे हो जाएंगी, मैं समझा दूंगा। और इससे सस्ता और बढ़िया इंक्यूबेटर और कोई देता होगा तो उस माध्यम से भी आप ले सकते हो। लेकिन दोस्तों इंक्यूबेटर लेते हुए एक बात की जानकारी लीजिए कि हम इंक्यूबेटर पहुंचने के बाद काम शुरू करते हैं, यानी पूरी सहायता करते हैं। आगे वाला व्यक्ति अगर करता होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी व्यक्ति क्या करते हैं दोस्तों, मशीन पहुंचने के बाद फ़ोन बंद कर देती है और आपको असुविधा होती है। ऐसी बात मेरे ज़िंदगी में मैंने अभी तक नहीं की है। जीवन यापन करते हुए सत्यता के साथ ही मैं आगे बढ़ता हूं, इसलिए आप पर छोड़ता है कि आपको इंक्यूबेटर जिससे लेना है लीजिए। अगर मुझसे लेना है संपर्क कीजिए 8421826262 पर।
तो देखिए दोस्तों, इस हिसाब से हमारे पास प्रतिदिन अंडों की संख्या हो गई 24, हर माह के अंडों की संख्या हो गई 720। इस हिसाब से दोस्तों कभी मुर्गियां हैं अंडे कम देगी ज़्यादा देगी, क्योंकि हमने सोचा वैसा तो कभी नहीं हो पाएगा। इस हिसाब से हमें क्या करना है दोस्तों, सौ सौ अंडे जैसे मिलेंगे वैसे इंक्यूबेटर में भरते रहना है दोस्तों। इस हिसाब से हर माह पाँच इंक्यूबेटर में 600 अंडे आराम से यहाँ पर डलवाए जाएंगे, क्योंकि पहला इंक्यूबेटर फ्री होता है, इसीलिए दोस्तों 500 की कैपेसिटी में 600 अंडे बैठ सकते हैं। तो इस हिसाब से देखिए दोस्तों, हमने अंडे डाले 600। अभी इसमें से हमारा इंक्यूबेटर पिचहत्तर प्रतिशत के करीब करीब कम से कम रिजल्ट देगा। इसका मतलब है 450 चूज़े आपके आपको मिल जाएंगे। इन 450 चूज़ों की बात करेंगे दोस्तों तो इनको बड़ा करना है। अभी बड़ा करने के लिए छः माह तो गुजर जाएंगे। आपकी आमदनी पहले छः माह में नहीं होगी, लेकिन उसके बाद आपको लाखों का मुनाफा कमाने से कहीं कोई भी नहीं रोक पाएगा। इस हिसाब से देखिए दोस्तों, आपके पास 450 चूज़े निकले। ये चूज़े बढ़ते हुए हमने सोचा चलो टीकाकरण किया, फीडिंग सभी कुछ अच्छा किया, तो भी 50 मर गए। यानी छः माह के बाद हर माह आपको 400 मुर्गी और मुर्गे बेचने के लिए मिलेंगे। पहले छः माह कुछ भी इनकम नहीं है ऐसा पकड़ के चलिए, लेकिन छः माह के बाद देखिए दोस्तों कि आप क्या कर रहे हो, 400 मुर्गी प्लस मुर्गे बेच रहे हो। इसमें से अगर मुर्गी बेचते हो तो आपको मिलने वाला मुनाफा 200 और मुर्गा बेचते हो तो मिलने वाला मुनाफा 300, लेकिन हम औसतन कम से कम 200 का ही मुनाफा पकड़कर चलते हैं, क्योंकि फीड का खर्चा वगैरह 150 तक हो जाएगा। मुर्गी 400 को भी बिक गई तो 250 का मुनाफा है, लेकिन हम 200 पकड़ते हैं। मुर्गे के पीछे 350 का मुनाफा है, लेकिन हम 200 ही पकड़ते हैं। यानी कि औसतन 200 का मुनाफा मिलना 100% तय है, बहुत आसानी से मिल सकता है। 200 का यह मुनाफा जो है दोस्तों छः माह के बाद मिलेगा, लेकिन हर माह उसके बाद मिलेगा। यानी आपको 400 गुणा 200 का हिसाब करें तो 80,000 का मुनाफा दोस्तों छः माह कंप्लीट होने के बाद हर माह मिलेगा। मुझे बताइए आज आप 10-15 हज़ार के लिए कितना परेशान है। 10 से लेके 12, कोई 14 तो कोई 18-18 घंटे काम करता है। दोस्तों क्या आपको अमीर नहीं होना है? क्या कब तक आपको इस गरीबी में जीना है? दोस्तों अपनी गरीबी आप हमें ही हटानी है। और इसीलिए दोस्तों यहाँ पर यह आपके लिए संकल्पना लेकर आया था। आज देसी मुर्गी पालन की मार्केट दिन दुगनी रात चौगुनी प्रोग्रेस कर रही है, लेकिन जब तक इसकी छाव आपके यहाँ पर नहीं आएगी, जब तक इसका इनकम का एक तो भी वहाँ पर पुर्जा आपके पास नहीं आएगा, तब तक क्या मतलब है। इसीलिए दोस्तों सोच विचार कीजिए कि गांव देहात में, गली तहसील ज़िले में आप आसानी से दोस्तों इस व्यवसाय को शुरू करके अस्सी हज़ार का मुनाफा सिर्फ पचास मुर्गियों से कमा सकते हो। आज तक आप गरीब थे, बेरोजगारी बेरोजगार थे, बेरोजगारी आपके पास थी, लेकिन कोई भी युवा, कोई भी युवती, दिव्यांग, विकलांग, वयस्क आबादी का सदस्य आसानी से इस व्यवसाय को थाम कर बहुत ही आसानी से आगे बढ़ सकता है, जिससे 50 देसी मुर्गियों का फार्म आज की डेट में डालकर यहाँ से आगे सर्दियों के मौसम से वह हर माह 80,000 या इससे ऊपर मुनाफा कमा सकते हैं, सकता है, यानी हर साल तकरीबन 10 लाख के करीब करीब। सोचिए, सोच विचार कीजिए, अगर आपको ठीक लगे तो जुड़ जाइए, नहीं तो छोड़ दीजिए। और मेरा काम है आपको मार्गदर्शन करना, आपको उचित लगता है तो लीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, इतना ही मैं कह सकता हूँ। कोई समस्या वगैरह आ गई तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। बाकी मेरे हर बेरोजगार युवा, युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्ति, वयस्क आबादी के सदस्य को फार्म खोलने के लिए और दोस्तों आगे बढ़ने के लिए मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। और वीडियो अगर पसंद आया होगा तो कृपया लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों के पास वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। इसके लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना। तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा। बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए और इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।